Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. तो आज हम BEd first semester according to Lucknow University का जो पेपर सेकंड है आपका शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य, उसके टॉप टेन लॉन्ग क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपके पेपर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। अगर आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आज आप ये टॉप टेन लॉन्ग क्वेश्चंस पढ़ लेते हैं तो पूरा पेपर आपको यहीं से मिलेगा। एक भी क्वेश्चन आउट ऑफ दिस नहीं मिलेगा, इससे बाहर आपको एक भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा। लेकिन जितना मैं बताऊं उतना आपको पढ़-, पढ़ना है। ये दस क्वेश्चंस आपको तैयार करने ही करने हैं। तो चलिए फिर डिस्कस करते हैं आज के दस क्वेश्चंस कौन-कौन से क्वेश्चंस होंगे जो कि सुपर इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। शिक्षा मन-, पहला क्वेश्चन आपके सामने है, शिक्षा मनोविज्ञान की अवधारणा। शिक्षा मनोविज्ञान की अवधारणा पढ़नी है, उसका अर्थ और परिभाषा और उसकी प्रकृति पर प्रकाश डालिए। यानी कि शिक्षा मनोविज्ञान की जो भी, जो भी उसका अर्थ है, परिभाषा है, उसकी अवधारणा है, उसकी प्रकृति है, इतना पढ़ लेंगे आप तो ये आपके लिए बहुत ही एनफ रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मानव अभिवृद्धि एवं विकास का अर्थ, यानी कि अभिवृद्धि का अर्थ और परिभाषा आप पढ़ लीजिएगा, विकास का अर्थ और परिभाषा पढ़ लीजिए, और फिर अभिवृद्धि और विकास के जो सिद्धांत हैं इनको सिद्धांतों को पढ़ना है और फिर दोनों में अंतर देखना है। ठीक है, इतनी बात ध्यान रखिए। ये सेकंड क्वेश्चन हो गया। थर्ड क्वेश्चन है बाल्यावस्था से आप क्या समझते हैं। जब पूछ ले कि क्या समझते हैं तो उसमें आप अर्थ और परिभाषा दोनों लिख देना। ठीक है, इसके महत्व, बाल्यावस्था का महत्व और बाल्यावस्था की विशेषताओं का वर्णन करना है। तीन क्वेश्चन आपके हो गए। फोर्थ वन क्वेश्चन है किशोरावस्था की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। किशोरावस्था में विकासात्मक परिवर्तन के द्वारा उत्पन्न दबाव और तनाव को दूर करने में शिक्षक की भूमिका क्या होगी। ये सारे ही क्वेश्चंस एक से एक, यानी कि सुपर इंपॉर्टेंट, पूरी बुक से, अ, केवल दस क्वेश्चंस निकाले गए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आप इन्हीं को पढ़िएगा अगर टाइम कम है। बाकी अगर आपके पास आपने पहले से पढ़ रखा है, टाइम एक्स्ट्रा है, तो एक्स्ट्रा टाइम में तो हम चाहे एक नहीं दस राइटर की बुक पढ़ लें, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब हमारे पास टाइम नहीं होता है तो फिर हम कुछ, अ, शॉर्ट ट्रिक्स ढूंढते हैं, कुछ शॉर्ट टिप्स ढूंढते हैं ताकि हम बेहतर कर पाएं कम से कम समय में। फिफ्थ वन क्वेश्चन है व्यक्तिगत विभिन्नताओं का क्या अभिप्राय है, यानी कि जो व्यक्तिगत इंडिविजुअल डिफरेंसेस है उसका अभिप्राय, अगर पेपर, अगर क्वेश्चन में आए अभिप्राय है तो अभिप्राय में आप अर्थ और परिभाषा जरूर लिखेंगे। इसके विभिन्न स्वरूप और कारणों का वर्णन कीजिए, व्यक्तिगत विभिन्नता क्यों होती है, इसके कारण क्या होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अधिगम। हर एक यूनिवर्सिटी का कॉमन टॉपिक है, लेकिन चलो यहां तो बात लखनऊ की हो रही है। अधिगम का अर्थ, अधिगम का अर्थ पढ़ना है, परिभाषाएं पढ़नी है, अधिगम की विशेषताएं पढ़नी है, तथा अधिगम को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक होते हैं उनका वर्णन करना है।
नेक्स्ट वन इज अधिगम स्थानांतरण, जो मैंने पढ़ाया था अधिगम स्थानांतरण, है ना, सकारात्मक, नकारात्मक, क्षैतिज, ऊर्ध्व, और इसके प्रकार कौन-कौन से होते हैं और इसके सिद्धांतों पर भी आपको प्रकाश डालना है। जो अधिगम के सिद्धांत हैं, सिद्धांतों को भी आप अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे, ठीक है, चाहे वो थॉर्नडाइक का सिद्धांत हो, पावलोव का सिद्धांत हो, स्किनर का सिद्धांत हो, इन सिद्धांतों को आप बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। नेक्स्ट वन 8 नंबर क्वेश्चन है, बुद्धि को परिभाषित करते हुए इसके प्रकारों और सिद्धांतों पर प्रकाश डालिए। यानी कि बुद्धि की परिभाषा पढ़नी है, बुद्धि के प्रकार कौन-कौन से हैं, एक तत्व सिद्धांत, बहुतत्व सिद्धांत, द्वितत्व सिद्धांत, है ना, उसका हॉवर्ड गार्डनर के अनुसार बहुतत्व का सिद्धांत है, तो इनको आप अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे, इसके सिद्धांतों को बहुत ही गहराई से पढ़ेंगे। सृजनात्मकता, ये टॉपिक मैंने अभी तक नहीं कराया है, लेकिन जस्ट इसके बाद मैं यही टॉपिक आज विद एक्सप्लेन कराने वाला हूं, तो आप उसको देख लीजिएगा। सृजनात्मकता के प्रत्यय को लिखिए, जब प्रत्यय पूछ ले तब भी हम अर्थ परिभाषा जो कुछ मिलेगा वो हम लिख देंगे, अर्थ परिभाषा अवधारणा। सृजनात्मकता के संवर्धन की विभिन्न तकनीकें क्या हैं, इनको डिस्कस कीजिए। नेक्स्ट है व्यक्तित्व को परिभाषित कीजिए, व्यक्तित्व आकलन की किसी एक तकनीक का वर्णन कीजिए। जो भी ऐसे स्टूडेंट हैं जो ये कहते हैं कि हमें कुछ याद नहीं हो रहा या हमारा सिलेबस कंप्लीट नहीं है, वो सिर्फ यही क्वेश्चंस कंप्लीट कर लें जितना मैंने बताया है, इतना ही पर्याप्त होगा। और उसके बाद लास्ट वन क्वेश्चन है आज 11 नंबर, मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति की विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। My dear friend, ये आपका पेपर सेकंड था अकॉर्डिंग टू Lucknow University शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य, जिसके टॉप 11 क्वेश्चंस आज मैंने आपको दिए हैं। ये मेरा दूसरा चैनल है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, और जो पेपर 1 की पीडीएफ थी वो मैं टेलीग्राम चैनल पर डाल चुका हूं, इसकी भी पीडीएफ आपको जल्दी ही टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से हमें फॉलो कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।